Shyama thought admiringly how clever her brother was. Shyama जो है वो बहुत ही गर्व से मतलब प्रशंसापूर्वक ये सोचती है कि उसका जो ब्रदर है वो कितना क्लेवर है ना, कितना चालाक है। It was the month of summer, ये जो मंथ था समर का मंथ था, मतलब गर्मी का महीना था। बाबूजी हैड गोन टू वर्क, उनके जो पापा थे वो काम के लिए गए हुए थे। Having put both children to sleep, Ma had lain down to rest. दोनों बच्चों को सुला के माँ जो है वो खुद भी आराम करने के लिए लेट जाती है। But the children were nowhere near sleeping, लेकिन जो बच्चे थे उनकी आंखों में नींद कहाँ थी, है ना, उन्हें नींद बिल्कुल ही नहीं आ रही थी। Eyes shut they held their breath and waited for the right moment. वो लोग क्या करते हैं, आइज़ को बंद करते हैं, दे हेल्ड देयर ब्रेथ, है ना, अपने जो सांस है उनको रोके हुए होते हैं। And waited for the right moment, और वो लोग एक मोमेंट का वेट कर रहे थे, मतलब एक मौके का इंतज़ार कर रहे थे। As soon as they were sure Ma was asleep, जैसे वो लोग को ये यकीन हो गया कि माँ जो है वो सो गई है, they got quietly unlatched the door, है ना, वो लोग क्या करते हैं, क्वाइटली बहुत ही धीरे से उठते हैं, अनलैच द डोर, डोर को खोलते हैं, एंड क्रिप्ट आउट, और वो क्या करते हैं, वहाँ से भाग जाते हैं। Soon they were making preparation of safeguard the eggs, वो लोग को क्या करना था, अंडों को बचाने की तैयारी करनी थी। Keshav brought a stool from the room but it was still not high enough to reach the cornice. Keshav जो है वो रूम से एक स्टूल लेके आता है, लेकिन वो जो स्टूल होता है वो बहुत ही ज़्यादा ऊंचा नहीं होता, मतलब इतना ऊंचाई नहीं होता है कि वो उस कॉर्निक्स तक पहुंच सके। He then brought a small bathing stool placed under the first and gingerly climbed on top. उसके बाद वो क्या करता है कि वो बाथिंग स्टूल को वो ले आता है और वो जो पहले वाला स्टूल होता है उसके नीचे वो रख देता है। क्यों? ताकि वो उस हाइट से उस छज्जे तक पहुंच सके। And gingerly climbed on top, और वो क्या करता है, डरते डरते टॉप पे मतलब उस स्टूल पे वो चढ़ जाता है। Shyama held the stool with both hands. Shyama जो होती है वो अपने दोनों हाथ से उस स्टूल को क्या करती है, पकड़ती है जिस पे केशव चढ़ा था। Its uneven legs made it rather wobbly and it tipped slightly whichever way the pressure increased, है ना। वो जो स्टूल के जो लेग्स थे वो क्या थे, बराबर बराबर नहीं थे, जिसकी वजह से वो बहुत ही ज़्यादा हिल रहा था और जिस तरह ज़्यादा प्रेशर पड़ रहा था, है ना, उधर की ओर वो क्या हो रहा था, झुक जा रहा था। और अगर वो ज़रा सा भी हिल रहा था तो क्या हो रहा था, झुक जा रहा था। Only Keshav knew what a fear what dread assailed him at the moment, है ना। उस समय सिर्फ केशव ही जानता था कि उस समय उसको कितना डर लग रहा था ना, वो कितना ज़्यादा डरा हुआ था उस मोमेंट पे। He would grab the cornice to steady himself and scold Shyama under his breath, है ना। वो क्या करता है, मतलब ग्रेब पकड़ लेता है कॉर्निक्स स्टीडी हिमसेल्फ, है ना, अपने आप को मतलब स्थिर रखने के लिए, उस छज्जे को पकड़ लेता है and scold Shyama under the breath, और श्यामा को बहुत ही दबी हुई आवाज़ में स्कॉल्ड मतलब डांटता है उसे। Hold fast or I will come down and beat you nicely, है ना। वो बोलता है कि तुम अच्छी तरह से पकड़ो वरना मैं नीचे उतर के तुम्हें पीटूंगा, है ना, तुम्हें मारूंगा। But poor Shyama's attention was taken up by the cornice, लेकिन वो जो बेचारी जो श्यामा थी उसका जो अटेंशन था वो कहाँ था, छज्जे पर था, मतलब उसका पूरा ध्यान छज्जे पर था। Time and again her mind veered in the in that direction and her grip on the stool slackened. क्या होता है कि वो जो थी उसका ध्यान बार बार छज्जे की तरफ जा रहा था और उसका ध्यान बार बार उधर चला जा रहा था, इसलिए क्या हो रहा था, स्क्लैन मतलब वो जो स्टूल था उसका जो वो पकड़ था वो उसके हाथों से ढीली पड़ जा रही थी, मतलब वो बार बार उधर देखने के चक्कर में वो क्या कर रही थी, स्टूल को मतलब धीरे से पकड़ रही थी, मतलब उसका जो पकड़ था वो ढीला हो जा रहा था। The moment Keshav's hand reached the cornice the birds flew away. जैसे ही वो केशव जो है वो ऊपर चढ़ा, उसका हाथ जैसे छज्जे पे पड़ा तो क्या होती है, दोनों जो चिड़िया होती है वो उड़ गई। Keshav saw some twigs scattered on the cornice. Keshav जो है वो देखता है कॉर्निक्स पे थोड़े से तिनके बिखरे हुए थे and three eggs lying on them, और जो तीन अंडे थे वो वहाँ पे रखे हुए थे, है ना, वहाँ पे वो थे, सिर्फ थोड़े से तिनके बिछे हुए थे। There was no nest like the ones he had seen on trees, है ना। वहाँ पे जब केशव ऊपर चढ़ता है स्टूल पे तो वो देखता है वहाँ पे कोई भी घोंसला नहीं होता है जैसा वो लोग पेड़ों पे देखते हैं। Shyama asked can you see any chicks भैया, तो श्यामा पूछती है कि क्या तुम बच्चे को देख सकते हो भैया। There are three eggs the chicks haven't come out yet. तो जो केशव होता है वो बोलता है यहाँ पे तीन अंडे हैं और जो बच्चे हैं वो अभी बाहर नहीं निकले हैं। सो मी भैया how big are they. तो श्यामा जो है वो बोलती है कि मुझे भी दिखाओ भैया कि वो कितने बड़े हैं। I will but first bring some rags to lay under the eggs. तो जो केशव है वो बोलता है हाँ मैं तुम्हें दिखा दूंगा, लेकिन पहले तुम कुछ कपड़े ले आओ, है ना, पुराने कपड़े ले आओ। The poor eggs are lying on twigs and straw. ये जो बेचारे अंडे हैं वो तिनकों पर पड़े हुए हैं, ठीक है, तो इनके नीचे रखने के लिए क्या ले आओ, कुछ कपड़े ले आओ। Shyama ran out and return with a piece of cloth torn out from an old sari, ठीक है, वो एक पुरानी साड़ी से आ, क्या करती है, कपड़ा को फाड़ के वो ले आती है, क्यों, उस अंडे को, उस अंडे के नीचे बिछाने के लिए। Keshav Keshav leaned to take it, Keshav जो है उसे लेने के लिए झुकता है, है ना, from her. Folded it number of times to make it into a cushion and placed it under the eggs. और वो क्या करता है, जो साड़ी होता है, साड़ी का जो पीस होता है उसको वो बहुत बार मोड़ता है और मोड़ के एक गद्दी बना देता है और उसको उन अंडों के नीचे रख देता है।
I also want to see them भैया, श्यामा प्लीडेड, है ना। श्यामा जो है वो बहुत ही मतलब आ, क्या बोलते हैं, विनयपूर्वक भावना से बोलती है कि भैया मैं भी देखना चाहती हूँ, मुझे भी दिखाओ। Yes yes I will show them to you. तो केशव जो है बोलता है हाँ हाँ मैं तुम्हें दिखाऊंगा, but first bring the basket so that I can make a roof, replied Keshav. तो केशव जो है वो बोलता है कि हाँ हाँ मैं तुम्हें दिखा दूंगा, लेकिन पहले तुम उस बास्केट को ले आओ ताकि मैं इनके ऊपर छत बना सकूँ, है ना, मतलब रूफ बना सकूँ। Shyama handed the basket from below. Shyama जो है वो नीचे से टोकरी को उसे थमा देती है एंड सेड, और बोलती है now you come down and it's my turn. बोलती है कि भैया तुम आ जाओ नीचे, अब ये मेरी बारी है ना, मुझे अब देखना है। Keshav rested the basket against the branch and said, so bring the water and grain, let me get down and then you can have a, a look, है ना। तो श्यामा जो केशव है वो बोलता है कि हाँ हाँ, केशव ने टोकरी को क्या करता है, उस जो टोकरी वो जो देती है उसे वो ब्रांच के सहारे उसे क्या करता है, टिका देता है और बोलता है go bring the water and grain, है ना, जाओ दाना और पानी ले आओ। Let me get down, और फिर मुझे नीचे आने दो, and then you can have a look, और उसके बाद तुम देख सकती हो। Shyama brought the bowl of water and rice too. Shyama जो है वो जाती है दौड़ के और फिर वो बॉल ऑफ वाटर मतलब पानी का प्याला और राइस ले आती है। Keshav placed them both under the basket and climb down softly. और केशव जो है वो दोनों आ, मतलब पानी का प्याला और खाना जो चावल होता है उसे बहुत ही आराम से वहाँ पे रख देता है और बहुत ही धीरे धीरे वो वहाँ से उतर जाता है। श्यामा बेग्ड वंस अगेन, भैया help me climb up too so I can see. तो जो श्यामा है वो बोलती है भैया, मतलब उसके सामने गिड़गिड़ाती है और बोलती है कि भैया अब तुम मेरी मदद करो चढ़ने में ताकि मैं उन्हें देख सकूँ। You will fall down. तो केशव बोलता है नहीं नहीं तुम गिर जाओगी। I won't fall down भैया, you hold the stool. तो वो बोलती है कि नहीं भैया मैं नहीं गिरूंगी, तुम स्टूल को पकड़ो। No no if you fall down माँ will make make chutney out of me. तो केशव जो है वो बोलता है नहीं नहीं अगर तुम गिर गई तो माँ मेरी चटनी बना देगी। She will accuse me to helping you up, है ना, तुम्हारे ऊपर चढ़ने के लिए वो मुझे ही दोष देगी। What will come out of you seeing them anyway. तो फिर वो बोलता है कि वैसे भी तुम्हारे देखने से क्या होगा। Now the eggs are comfortable, अब जो अंडे हैं वो बहुत ही आराम से हैं। When they hatch we will both look after the chicks. तो वो बोलता है कि जब बच्चे जो हैं वो बाहर निकल जाएंगे तो हम लोग दोनों उसको बहुत ही अच्छे से देखभाल करेंगे। The two birds would approach the cornice only to quickly fly away again, है ना, वो जो दोनों चिड़िया है वो बार बार छज्जे पे आती है ना, छज्जे के पास आ रही थी और तुरंत ही उड़ जा रही थी। Keshav wondered if they were scared and he took away the stool, है ना। तो केशव बोलता है कि शायद वो क्या है, मतलब केशव ऐसा सोचता है कि शायद वो डरी हुई थी और वो स्टूल को वहाँ से उठा के ले गया। श्यामा वॉज टीयरफुल, श्यामा के आंखों में आंसू थी, है ना। You didn't show me, she complain, sorry, she complain, I will tell माँ, है ना। तो वो बोलती है कि तुमने मुझे नहीं दिखाया ना, उसने, मैं माँ से तुम्हारी शिकायत करूँगी। I will bruise you if you tell माँ, है ना। तो बोलता है मैं तुम्हें मारूंगा अगर तुमने माँ को बोला तो। Then why didn't you show me, तो फिर वो बोलती है तो फिर तुमने मुझे क्यों नहीं दिखाया, है ना। श्यामा उससे पूछती है। And what if you had fallen down and broken your head, तो फिर केशव बोलता है अगर तब क्या होगा अगर तुम नीचे गिर जाओगी और तुम्हारा सिर फूट जाएगा। सो what big deal, तो फिर बोलती तो क्या इसमें कौन सी बड़ी बात है। You just wait, I tell sorry I will tell माँ। तो बोलती तुम वेट करो मैं माँ को बता दूंगी। Just then the door open and माँ came out sliding her eyes from the blazing sun. उसी समय क्या होता है, दरवाज़ा खुलता है और माँ जो है वो अपने आंखों को धूप से बचाते हुए बाहर आती है। What are you two doing out there in the sun, वो बोलती तुम दोनों धूप में क्या कर रहे हो। She asked who open the latch, और वो पूछती है कि कुंडी को किसने खोला। How many times do I have to tell you not to come out in the afternoon, तो वो बोलती है मैंने तुम्हें कितनी बार बोला है कि धूप, कि दोपहर में बाहर मत निकलना। Keshav had open the latch, Keshav ने कुंडी खोला था। But Shyama did not say that to माँ, लेकिन जो श्यामा है वो माँ को ये बात नहीं बताती, नहीं बोलती है। She was scared that he might get to sorry get a beating. Keshav was afraid that Shyama might squeal, तो वो इसलिए नहीं बोलती, she was scared, वो डरी हुई थी, that might get beating Keshav, है ना। अगर वो बोल देगी तो केशव को पिटाई मिलेगी, है ना, केशव पीटा जाएगा। Keshav was afraid that Shyama might squeal, है ना, केशव को डर लग रहा था कि कहीं श्यामा जो है वो पूरा राज ना खोल दे। He hadn't shown her the eggs and so did not trust her, क्योंकि उसने उसे अंडे नहीं दिखाए थे, है ना, इसलिए वो उस समय भी उस पर विश्वास नहीं कर सकता था। Whether Shyama was silent out of out of love और because she was party to the crime is a matter some conjecture, है ना। वो इसलिए भी चुप थी क्योंकि, क्योंकि उसे डर था कि कहीं उसकी माँ उसकी पिटाई ना करे और ये जो कुछ भी हुआ था, है ना, उसमें वो भी पार्ट-, पार्टिसिपेट थी, है ना, इसमें वो भी उसका एक हिस्सा थी, तो वो इसलिए भी नहीं बोली। परहैप्स it was both, क्योंकि ये दोनों की बात थी, है ना, क्योंकि दोनों ने मिलके क्राइम किया था, ठीक है, तो अगर वो बताती है तो उसका भी भेद खुल जाएगा, है ना, दोनों को पिटाई मिलेगी, तो इसलिए भी वो चुप थी।
Ma scolded them and took them both back inside the room. माँ जो है वो दोनों को डांटती है और दोनों को वापस कमरे में ले जाती है। She latched the door, वो कुंडी को बंद करती है and started fanning them softly, और धीरे धीरे पंखा जो है वो चलने लग मतलब चलने लगती है। It was only two o'clock in the afternoon, अभी सिर्फ दोपहर के दो बजे थे। And the hot summer wind was blowing outside, और जो गर्म लू थी है ना, मतलब गर्म तेज लू थी वो बाहर चल रही थी। Soon the two children were sleeping soundly, और वो जो दोनों बच्चे थे वो लोग तुरंत ही मतलब जल्दी से ही वो लोग सो चुके थे, सो गए थे वो लोग। Shyama woke up with start at four o'clock. Shyama जो है उसकी नींद अचानक से चार बजे खुलती है, है ना। The door was unlatched, door जो थी मतलब कुंडी जो थी वो खुली हुई थी। She ran to the cornice and looked up, वो दौड़ के कॉर्निक्स छज्जे की ओर जाती है और ऊपर की तरफ वो देखती है। There was no sign of the basket, वहाँ पे कोई भी छत नज़र नहीं आ रही थी, मतलब उसे टोकरी नज़र नहीं आ रही थी। She chanced to look down, ran back to the room and shouted भैया, है ना। वो अचानक से उसकी नज़र नीचे पड़ती है और वो ran back to the room, और वो मतलब उल्टे पाँव क्या है रूम की तरफ वो दौड़ती है एंड शाउटेड भैया, और ज़ोर से चिल्लाती है भैया। The eggs have fallen down, the chicks have flown away, है ना। बोलती है जो अंडे हैं वो क्या है वो नीचे गिर गिर गए हैं, है ना, और जो चिक्स है वो मतलब बाहर चले गए, मतलब बच्चे जो है वो उड़ गए हैं। Keshav ran to the cornice and saw them the three eggs. Keshav जो है वो दौड़ के बाहर आता है और वो तीनों अंडे अंडे को ज़मीन पर टूटे पड़े वो देखता है। Lay broken on the floor. A similar white and yellow liquid was oozing out of them. वो जो पतला पतला सा कुछ सफ़ेद और पीला तरल पदार्थ जो अंडे के अंदर था वो क्या है बाहर निकला हुआ था। The bowl of water was also lying upturned, और वो जो पानी का जो प्याली थी वो भी नीचे गिरी हुई थी। Keshav went pale and stared at the ground with gloomy eyes, है ना। वो जो केशव था उसका चेहरा पूरी तरह से क्या हो गया था, पेल मतलब पीला पड़ गया था, और वो ग्राउंड विथ ग्लूमी आइज मतलब बहुत ही सहमी हुई आंखों की तरह से वो ज़मीन की ओर देखने लगता है। Where have the chicks flown to, Shyama asked. Shyama जो पूछती है भैया बच्चे कहाँ उड़ गए। Where have the chicks flown to, Shyama asked. The eggs was broken, Keshav said sadly, है ना। केशव जो है वो बहुत ही दुख से बोलता है कि अंडे जो है वो फूट गए हैं। And where have the chicks gone, और बोलती है बच्चे कहाँ गए होंगे।
Where do you think, और वो बोलती तुम क्या सोचते हो। He replied with some irritation, है ना, वो थोड़ा सा चिढ़ते हुए गुस्से से वो बोलता है, है ना, चिढ़ते हुए जवाब देता है। Can't you see the white liquid coming out, तुम नहीं देख रही हो वो जो वाइट लिक्विड है, सफ़ेद पदार्थ जो है वो बाहर निकल गया है। It would have turn into chicks in a few days, यही जो है वही कुछ दिन में बच्चों में बदल जाता। Ma shouted from behind, what are you two doing out in the sun. ठीक है, माँ जो है वो पीछे से फिर से चिल्लाती है और बोलती है तुम दोनों धूप में क्या कर रहे हो। Ma Ma the eggs are broken said Shyama. Shyama जो है वो बोलती है माँ माँ अंडे जो है वो टूट गए हैं। You must have fiddled with them said Ma angrily, look looking at the broken shells, है ना। माँ जो है वो टूटे हुए अंडों को देखते हैं और गुस्से में बोलती है ज़रूर तुमने इनके साथ कुछ छेड़छाड़ किए होंगे। Now Shyama did not pity her brother. अब श्यामा को अपने भाई पे कोई भी दया नहीं आ रही थी। He must not have put the eggs back carefully enough so that they have rolled off, है ना। उसे लग रहा था कि उसका जो भाई है, भैया जो है वो सावधानी से अंडों को नहीं रखा होगा जिससे वो नीचे गिर गई। He ought to be punished, उसे सज़ा मिलनी चाहिए। He touched the eggs Ma said Shyama. Shyama जो है वो माँ को बोलती है इसने अंडों को छेड़ा था माँ। वाई माँ आस्क्ड, माँ जो है पूछती है क्यों। केशव स्टूड टंग टाइट, है ना, केशव जो है वो एकदम स्तंभ सीधा खड़ा था। How did you reach there Ma asked again, है ना। तो माँ फिर से दोबारा पूछती है कि तुम वहाँ तक कैसे पहुँचे। He kept a stool on bathing stool and climbed up Shyama said. Shyama बताती है कि उसने बाथिंग स्टूल के ऊपर स्टूल को रख के वो उसमें चढ़ा था। Were not you holding the stool Keshav charged. तो केशव जो है उस पर दोषारोपण करते हुए बोलता है हाँ तो क्या तुम नहीं पकड़ी थी स्टूल को। You told me replied Shyama. तो श्यामा बोलती है हाँ तुमने मुझे बोला था। You are a grown up boy Keshav said माँ, है ना। तो उसकी माँ जो है बोलती है अब तुम बड़े हो गए हो Keshav. Don't you know that when you touch birds egg they they become tanned, है ना। बोलती क्या तुम नहीं जानते हो कि अगर तुम किसी भी बर्ड्स के अंडे को अगर तुम छू देते हो तो वो गंदे हो जाते हैं। And then the birds don't hatch them anymore, और जो अंडे जो होते हैं उन्हें वो जो पक्षी होते चिड़िया जो होती है उन्हें सेती नहीं है। So the birds drop the eggs themselves Shyama asked her mother fearfully. तो जो श्यामा है वो डरते हुए अपनी माँ से पूछती है तो क्या चिड़िया ने खुद ही उस अंडे को नीचे गिरा दिया। What else would the bird do Ma said. तो माँ बोलती है हाँ तो क्या करती वो। Ma said Keshav you have done a terrible things. माँ बोलती है कि केशव तुमने बहुत ही गलत काम किया है। ओ my God you have taken three lives, है ना, तुमने हे भगवान तुमने तीन जानें ले ली। Keshav looked pained, I only cushioned the eggs he said quietly, है ना। वो धीरे से बोलता है, है ना, बहुत ही मतलब पेनफुल, मतलब बहुत ही ज़्यादा वो क्या होता है दुखी नज़र आ रहा था, और वो धीरे से बोलता है कि मैंने तो अंडों के नीचे गद्दी रखा था।
माँ smiled back and replied be careful next time. माँ जो है वो मुस्कुराती है और रिप्लाई करती है और बोलती है ठीक है अगली बार से तुम सावधान रहना, है ना, ये गलती अब दोबारा मत करना।